नमस्कार दोस्तों, स्वागत है इस वीडियो में। इस वीडियो में बात करेंगे most consistent risk free zero loss option strategy के बारे में, जो कि आपको Weekly Income जनरेट करके देगा। तो इस ट्रेड को आपको लेना है निफ्टी में थर्सडे को सुबह 10 बजे for next to next week की एक्सपायरी के लिए। ये strategy जो है सभी तरीके की मार्केट्स में काम करता है, चाहे विक्स हाई हो चाहे लो हो। और ये strategy जो है मार्केट अगर volatile भी रहता है ज़्यादा तो भी हाईली effective है। Probability ऑफ Profit भी इसका काफ़ी अच्छा है और ये strategy बहुत ही effective है। अगर आप working people हो, working people इस strategy को बहुत ही अच्छे तरीके से कर सकते हैं। तो आइए जान लेते हैं इसकी लेग्स के बारे में। तो सेल करना है पहले one lot put option next to next weekly expiry में 200 points out of the money जाके, फिर बाय करना है one lot put option next to next weekly expiry में 300 points out of the money जाके, फिर आपको सेल करना है two lots put option next to next weekly expiry में 700 points out of the money जाके, फिर आपको सेल करना है one lot call option next to next weekly expiry में 200 points out of the money जाके, फिर बाय करना है one lot call option next to next weekly expiry में जाके 300 points out of the money जाके, फिर आपको लास्ट में सेल करना है two lot call option next to next weekly expiry में 700 points out of the money जाके। अब इसके एडजस्टमेंट समझ लेते हैं। इसका जो ब्रेक इवन है काफ़ी वाइड रहेगा, तो अगर मार्केट ब्रेक इवन के अंदर रहता है, जो कि मैक्सिमम टाइम में वही होगा, मार्केट जो है आपका ब्रेक इवन रेंज के अंदर रहेगा, तो जो लास्ट एक्सपायरी का ट्यूसडे है उस ट्यूसडे को सुबह 10 बजे आपको दो ट्रेड लेना है, बाय करना है दो lot put option same weekly जो वीकली एक्सपायरी आ रहा है उसका 50 पॉइंट्स इन द मनी जाके फ्रॉम पॉइंट नंबर 3 जहां पे आपने पुट को सेल किया था, और फिर बाय करना है टू लॉट कॉल ऑप्शन वही सेम जो वीकली आ रहा है उसी एक्सपायरी में 50 पॉइंट्स इन द मनी जाके फ्रॉम पॉइंट नंबर 6 जहां पे आपने कॉल को सेल किया था। और ओवरऑल इस पूरी strategy का स्टॉप लॉस आपको रखना है माइनस वन पॉइंट फाइव परसेंट, जो कि बहुत ही डिफिकल्ट है ब्रीच होना, क्योंकि इस strategy का जो ब्रेक इवन है काफ़ी वाइड है। ओनली इन केस ऑफ अगर ब्लैक स्वान इवेंट आता है तभी आपका जो है स्टॉप लॉस एप्लीकेबल होगा, नहीं तो ये जो है काफ़ी अच्छा strategy है जो कि आप अप्लाई कर सकते हो। तो अभी चलते हैं स्टॉक मॉक में और देख लेते हैं इस strategy को कैसे आपको डिप्लॉय करना है और इसका बैक टेस्टिंग करके देखते हैं। तो strategy को हम लेते हैं फोर्थ ऑफ जुलाई को सुबह 10 बजे, और यहाँ पे जो है एक्सपायरी हमें सेलेक्ट करना है एटीन्थ ऑफ जुलाई, जो कि नेक्स्ट टू नेक्स्ट वीक की एक्सपायरी है। तो स्पॉट प्राइस लगभग 24,400 के आसपास है। तो कॉल साइड में हम यहाँ पे 200 पॉइंट आगे जाएंगे तो 24,600 में वन लॉट हम सेल करेंगे, फिर 24,700 में जो कि 300 points out of the money है वहाँ पे बाई करेंगे, और फिर हम 700 points out of the money जाएंगे, यानी 25,100 में जाके हम यहाँ पे दो लॉट सेल कर देंगे। वही अगर मैं पुट साइड की बात करूँ तो वही वहाँ पे भी सेम चीज़ आपको करना है। तो 24,200 में मैं यहाँ पे सेल करूँगा, फिर 24,100 पे बाई करूँगा, और फिर 700 पॉइंट्स दूर यानी 23,700 पे यहाँ पे दो लॉट हम सेल कर देंगे।
तो ऐसा कुछ आपका strategy बन जाता है। अप्रॉक्स मार्जिन जो ट्रेड के शुरुआत में 1.6 लाख का आपको लगेगा, ब्रेक इवेंस काफ़ी वाइड है। तो अभी इसका बैक टेस्टिंग हम लोग शुरू करते हैं। जब तक ओवरऑल जो ट्रेड है उसमें माइनस वन पॉइंट फाइव परसेंट का लॉस नहीं दिखता है, आपको स्टॉप लॉस देके निकलना नहीं है और आपको वेट करना है लास्ट जो एक्सपायरी वीक है उस एक्सपायरी वीक का ट्यूसडे तक। तो ट्यूसडे को हम यहाँ पे आ गए हैं। अभी हमको जो लास्ट आपने सेलिंग किया था उससे 50 पॉइंट्स इनसाइड द मनी जाके बाइंग करना है दो लॉट। तो यहाँ पे पुट साइड पे मैंने बाइंग कर लिया और यहाँ पे जो है 50 पॉइंट्स इनसाइड द मनी जाके कॉल साइड में भी बाइंग कर लिया। तो ऐसा आपका कुछ strategy हो जाता है जो कि एक Zero Loss Strategy बन जाता है यहाँ पे, जैसे कि आप देख सकते हो। और मार्जिन भी काफ़ी रिड्यूस हो जाता है ट्यूसडे के बाद से, जैसे कि आप देख सकते हो। Probability ऑफ Profit काफ़ी बढ़िया है इसमें भी। तो इसको मैं जो है लास्ट दिन तक लेके जाता हूँ और आपको दिखा देता हूँ। थर्सडे सुबह 10 बजे आप देख सकते हो लगभग 4.1% की Profit मिल रहा है और मैक्सिमम Profit आपको इसमें 5.8% का मिल सकता है। आप यहाँ पे आप देख सकते हो, मैं थोड़ा आगे लेके जाता हूँ, यहाँ पे और भी आपको ज़्यादा Profit मिल रहा है अराउंड 5.2% का। तो आशा करता हूँ ये strategy आपको अच्छा लगा होगा। अगर आपको इससे भी बढ़िया Premium Strategies जानना है जो कि working people के लिए बहुत ही बढ़िया है, तो आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हुए WhatsApp नंबर पे। तो इस वीडियो को हम लोग यहीं पे करते हैं ख़त्म।